गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर नीलम आपका अपने चैनल स्टडी एंड रिसर्च में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं मेडवेल हिस्ट्री से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पे। तो देर ना करते हुए अपने प्रश्नों पे चलेंगे। इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आसानी से आप तक पहुँच सके। तो यहाँ पर हम आ गए हैं अपने पहले क्वेश्चन पर। अ, निम्न में से कौन अपने अमीरों को मनसद ए अली, मनसद ए अली कहता था? तो यहाँ पे आप गेस भी साथ में करते जाए, कौन कहता था मनसद ए अली? तो ये कहता था बहलोल लोदी। ऑप्शन सी हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Higher education exam mediaeval history 2013 का ये प्रश्न रहा है। तो पिछला, अ, पिछले टाइम जो मेडिवल हिस्ट्री का मैंने वीडियो प्रोवाइड किया था उसमें साउंड की प्रॉब्लम थी, जिसकी वजह से मुझे अभी आपको दूसरा वीडियो मैं प्रोवाइड कर रही हूँ और थंबनेल पर मैंने लिख दिया है ये, अ, 20 जो सीरीज़ थी उसी का री अपलोडेड क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ। बहलोल लोदी गाजी के नाम से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा और प्रथम अफगान साम्राज्य की नींव डाली। बहलोल लोदी अफगानों की महत्वपूर्ण शाखा साहू खेल से संबंधित था। बहलोल लोदी अपने अमीरों को मनसद ए अली मेरे पुत्र कहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। चित्तौड़ विजय के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने उसका नाम रखा था। तो इसका नाम रखा था खिरजाबाद। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Higher education exam mediaeval history 2013 का ये प्रश्न रहा है। 1303 ईस्वी में चित्तौड़ विजय अलाउद्दीन खिलजी की एक नवीन विजय थी। इसके पूर्व चित्तौड़ को किसी सुल्तान ने नहीं जीता था। उसने चित्तौड़ का नाम अपने पुत्र खिज्र खां के नाम पर खिरजाबाद रखा। इस अभियान में अलाउद्दीन के साथ अमीरों ने भी हिस्सा लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। मिल्क, इनाम और वक्फ अनुदानों को समाप्त कर दिया था।
तो ये समाप्त करने वाला था अलाउद्दीन खिलजी। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। Higher education exam mediaeval history 2013 का प्रश्न रहा है। गद्दी पर अपनी शक्ति के मजबूत होते ही अलाउद्दीन खिलजी ने अमीरों का दमन किया। सुल्तानों ने, सुल्तान ने आदेश दिया कि सारी भूमि संपत्ति, ग्राम और अन्य भूमि जो लोगों के पास मिल्क संपत्ति, इनाम व वक्फ उपहार के रूप में है, वापस ले ली जाए और उसे खालसा भूमि के रूप में परिवर्तित कर दिया जाए। किस सुल्तान ने सबसे पहले मदरसा स्थापित किया? तो किस सुल्तान ने सबसे पहले मदरसा स्थापित किया था? यहाँ आप ऑप्शन देख पा रहे होंगे, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, नसीरुद्दीन महमूद या बलबन ने। तो मदरसा स्थापित करने वाला सुल्तान था इल्तुतमिश। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और ये जीडीसी असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम 2017 का प्रश्न रहा है। व्याख्या देख लेते हैं एक बार। भारत में मुस्लिम शासन की स्थापना के साथ ही मुस्लिम शिक्षा ने भारत भूमि पर पदार्पण किया। सर्वप्रथम मोहम्मद गौरी ने मंदिरों को नष्ट करके मस्जिद बनवाने तथा मुस्लिम शिक्षा प्रदान करने की प्रथा आरंभ की। सल्तनत काल में तीन प्रकार की शिक्षण संस्थाएं थी, एक तो मकतब, दूसरा मदरसा और तीसरा खानका है। सर्वप्रथम इल्तुतमिश ने वास्तविक रूप से मदरसे की स्थापना की। मोहम्मद गौरी की स्मृति में दिल्ली व बदायूं में मदरसा मुइजी, मोइजी तथा दिल्ली में मदरसाए नासिरिया की स्थापना की। उसने उच्च में भी एक मदरसा बनवाया जिसका नाम था मदरसाए फिरोजी। निम्नलिखित में से किसने सुल्तान मुगीसुद्दीन की पदवी के साथ स्वयं को लखनौती का शासक घोषित किया? तो लखनऊ का शासक जिसने घोषित किया वह था तुगरिल। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। Higher education exam mediaeval history 2013 का प्रश्न रहा है। तुगरिल ने सुल्तान मुगीसुद्दीन की पदवी के साथ स्वयं को लखनौती का शासक घोषित किया था। यह एक तुर्की अमीर था जिसे सुल्तान गयासुद्दीन बलबन ने बंगाल का सूबेदार नियुक्त किया। सत्रह सौ उनासी में तुगरिल ने बलबन के समय विद्रोह कर दिया तथा सुल्तान मुगीसुद्दीन की उपाधि धारण कर अपने को लखनौती का शासक घोषित किया। निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने नियाबत खुदाई के सिद्धांत का प्रतिपादन किया?
तो यहाँ पे हो जाएगा <clears throat> बलबन। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट होगा। Higher education exam mediaeval history 2013 का प्रश्न रहा है। बलबन ने 20 वर्ष तक वजीर की हैसियत से तथा 20 वर्ष तक सुल्तान के रूप में दिल्ली पर शासन किया। उसने सुल्तान पद की प्रतिष्ठा को स्थापित करने के लिए रक्त और लौ की नीति अपनाई। उसके अनुसार सुल्तान धरती पर खुदा का प्रतिनिधि है तथा उसका स्थान केवल पैगंबर के पश्चात है। बलबन ने नियाबत खुदाई, ईश्वर का प्रतिनिधि के सिद्धांत का भी प्रतिपादन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित यात्रियों में से कौन एक अफ्रीकी था? तो सभी को पता है वो था इब्न बतूता। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Higher education exam mediaeval history 2013 तेरह का ये प्रश्न आया है। इब्न बतूता जो कि मोरक्को का मूल अफ्रीकी यात्री था, वह मोहम्मद बिन तुगलक के समय 1225 से इक्यावन में भारत आया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया। बाद में 1342 ईस्वी में उसे सुल्तान का राजदूत बनाकर चीन भेज दिया गया। इब्न बतूता ने रेहाला नामक पुस्तक की पुस्तक में अपनी यात्रा का विवरण दिया है। निम्नलिखित में से किसे लाल बख्श कहा जाता था? लाल बख्श किसे कहा जाता था? तो लाल बख्श कहा जाता था कुतुबुद्दीन ऐबक को। लाख बख्श, सॉरी, लाख बख्श यानी लाखों का दान देने वाला। एमपी असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम 2017 का ये प्रश्न रहा है। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श की उपाधि दी गई थी, जिसका अर्थ है लाखों में दान देने वाला। ऐबक मोहम्मद गौरी का गुलाम था एवं इसने 1206 में गुलाम वंश की नींव रखी थी। इसे कुरान खां, कुरान याद होने के कारण के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। निम्नलिखित इतिहासकारों में से कौन मलिक काफूर के साथ उसके दक्षिण अभियान में था? तो जो दक्षिण अभियान में साथ था वो था Amir Khusro. Higher education exam mediaeval history 2013 का ये प्रश्न रहा है। अलाउद्दीन खिलजी ने 1307 ईस्वी में मलिक काफूर के नेतृत्व में एक सेना देवगिरी पर आक्रमण करने के लिए भेजे। राजा रामचंद्र देव युद्ध में पराजित हुए और उन्होंने आत्मसमर्पण कर दिया। मलिक काफूर ने देवगिरी को लूटा तथा राजा रामचंद्र सहित उसके संबंधियों को दिल्ली लाया। अलाउद्दीन ने राजा रामचंद्र के प्रति सम्मानपूर्ण व्यवहार किया तथा उन्हें राय रायन की उपाधि दी। छह माह पश्चात उन्हें एक लाख रुपए, सॉरी, एक लाख सोने का टंका तथा नवसारी का जिला देकर वापस उसके राज्य भेज दिया गया। इस अभियान में अमीर खुसरो भी मलिक काफूर के साथ देवगिरी गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित इतिहासकारों में कौन कहता है कि उलेमा से बलपूर्वक महजर पर हस्ताक्षर कराए गए थे? तो ये था Abdul Qadir Badayuni. Higher education exam mediaeval history 2013 का ये प्रश्न रहा है। इतिहासकार अब्दुल कादिर बदायूनी कहता है कि उलेमा से बलपूर्वक मजहर पर हस्ताक्षर कराए गए थे। अब्दुल कादिर बदायूनी एक फारसी मूल के भारतीय इतिहासकार एवं अनुवादक रहे थे। ये मुगल काल में भारत में सक्रिय थे। इनके पिता मुलुक शाह थे। उन्होंने सूफीवाद का भी अध्ययन किया। अकबर ने इन्हें अपने दरबार में 1574 में इस्लाम धर्म के अधिकारी के रूप में नियुक्त किया था। निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने शेख निजामुद्दीन औलिया को गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दी यदि व्यक्तिगत रूप से सम्मान व्यक्त करने में विफल होते हैं? तो ये थे गियासुद्दीन तुगलक। ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Higher education exam mediaeval history 13 का प्रश्न है। गियासुद्दीन तुगलक ने शेख निजामुद्दीन औलिया को गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दी थी यदि व्यक्तिगत रूप से सम्मान व्यक्त करने में विफल होते हैं। निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने गुलामों की देखरेख के लिए एक अलग विभाग की स्थापना की थी? तो ये था फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक को गुलामों का बहुत शौक था। उसके गुलामों की संख्या संभवतः एक लाख अस्सी हजार तक पहुंच गई थी। उसकी देखभाल के लिए एक पृथक विभाग दीवाने बंदगान का गठन किया गया था। उन गुलामों की शिक्षा का पूरा ध्यान रखा गया था। प्रत्येक गुलाम को 10 से 100 टंके के बीच वेतन मिलता था तथा कभी-कभी जागीरें भी मिलती थी। फिरोज शाह का यह शौक अंततः राज्य के लिए हानिकारक सिद्ध हुआ। निम्नलिखित इतिहासकारों में कौन मोहम्मद बिन तुगलक के विरुद्ध विद्रोह को न्याय संगत बताता है? तो ये था ईसामी। इतिहासकार ईसामी ने मोहम्मद बिन तुगलक के विरुद्ध विद्रोहों को न्याय संगत बताया। निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने आदेश जारी किया था कि उसके शासनकाल में सभी विदेशियों को एज्जा के रूप में संबोधित किया जाए? तो ये था मोहम्मद बिन तुगलक।
मोहम्मद बिन तुगलक ने आदेश जारी किया कि उसके शासन के सभी विदेशियों को एजा के रूप में संबोधित किया जाए। इल्तुतमिश को बदायूं का इक्तेदारी दी थी। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने, कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद व उत्तराधिकारी इल्तुतमिश इल्बारी तुर्क था। इल्तुतमिश ही दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक था। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु के पश्चात वह बदायूं का सूबेदार था। सॉरी, उसके समय में जब मृत्यु हुई कुतुबुद्दीन ऐबक की तो उस समय बदायूं का सूबेदार इल्तुतमिश था। तो फ्रेंड्स, आज थोड़ा सा फास्ट स्टडी कर लेते हैं समय अभाव के कारण। जिस, किसके शासनकाल में लोग अपनी पुत्री का विवाह राजस्व लिपि से नहीं करते थे? तो अलाउद्दीन हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी के समय की बात हो रही है। निम्नलिखित में से किसने अशोक के पाषाण स्तंभों को स्वर्ण स्तंभ कहा? तो फिरोज शाह तुगलक ने। फिरोज शाह तुगलक ने मौर्य सम्राट अशोक के पाषाण स्तंभों को स्वर्ण स्तंभ कहा है। फिरोज शाह तुगलक दिल्ली सल्तनत में तुगलक वंश का शासक था। यह दीपालपुर की हिंदू राजकुमारी का पुत्र था। इसने अपने शासनकाल में 300 नगरों की स्थापना की। इसने खिरजाबाद एवं मेरठ के अशोक के दो स्तंभ लेखों को लाकर दिल्ली में स्थापित कराया था। निम्नलिखित में से कौन लड़ते हुए युद्ध में मारा गया था? तो वो था इब्राहिम लोदी। निम्नलिखित में से किसने दक्षिण भारत में अलाउद्दीन खिलजी के प्रभुत्व को स्वीकार नहीं किया? तो पांड्य ने स्वीकार नहीं किया था। अलाउद्दीन के आदेश से दक्षिण भारत में सबसे पहला आक्रमण मलिक काफूर ने तेलंगाना पर किया, जिसमें काकतीय वंशीय शासक प्रताप रुद्रदेव द्वितीय पराजित हुआ और उसने मलिक काफूर को विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा दिया। इसी क्रम में देवगिरी के यादव वंशीय नरेश रामचंद्र और होयसल नरेश वल्लाल देव ने भी अलाउद्दीन खिलजी की अधीनता स्वीकार कर ली। पांड्य शासक वीर पांड्य ने अलाउद्दीन की अधीनता स्वीकार नहीं की। कुतुबुद्दीन मुबारक शाह के काल में राजनैतिक एवं सामाजिक जीवन की जानकारी देने वाले अमीर खुसरो की पुस्तक का शीर्षक क्या था?
तो इसका जो शीर्षक है वो है नू नू ए सिफर। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी के काल के राजनैतिक एवं सामाजिक जीवन की जानकारी देने वाले अमीर खुसरो की पुस्तक शीर्षक नूर ए सिफर है। खजाइल खजाइल उल फतूह में अलाउद्दीन के दमन के अभियान का वर्णन है। मिफ्ता उल फतूह में जलालुद्दीन खिलजी के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तुगलकनामा में गियासुद्दीन तुगलक के शासनकाल के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। निम्नलिखित में से किसने जमीन बौसी सिजदा की प्रथा प्रारंभ की? तो ये प्रथा प्रारंभ करने वाला था बलबन। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। हायर एजुकेशन एग्जाम 2014 का ये प्रश्न रहा है। बलबन ने सिजदा, जमीन पौबोसी और पौबोस प्रथा को अपने दरबार में फिर से शुरू कराया था, जो मूलतः ईरानी प्रथा थी और इन्हें गैर इस्लामी समझा जाता था। इसके अतिरिक्त इसमें उसने ईरानी त्यौहार नौरोज की प्रथा भी आरंभ की थी। एक बार प्लेलिस्ट अब चेक कर लेते हैं। तो हम आगे अपनी प्लेलिस्ट में यहाँ पे बहुत सारे आपको वीडियो मिल जाएंगे। इन वीडियोस को देखने के लिए आप चाहे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आई बटन के माध्यम से भी इनको आप देख सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आसानी से आप तक पहुँच सके। Okay friends, take care and bye bye.